तो अब आप इस फिगर में देखिए देखिए 125 डिग्री और ई, ये दोनों एंगल्स जो है एक ही लाइन पे बन रहे हैं। ठीक है? तो यानी ये दोनों क्या है? लीनियर पेयर। लीनियर पेयर क्या होता है? एक ही लाइन पे बनने वाले दो एंगल्स जो है वो लीनियर पेयर कहलाते हैं। तो ये दोनों एंगल्स क्या है? लीनियर पेयर, क्योंकि ये एक ही लाइन पे बन रहे हैं, ठीक है? और लीनियर पेयर के दोनों एंगल्स का जो सम है वो 180 डिग्री होता है। तो यानी इन दोनों एंगल्स का सम 180 डिग्री है, यानी angle E plus 125 degree is equal to 180 degree. तो मैंने यहाँ पे लिख लिया है angle E plus 125 degree is equal to 180 degree कि इन दोनों एंगल्स का जो सम है वो 180 डिग्री होगा, क्योंकि ये दोनों एंगल्स क्या है, लीनियर पेयर है, ठीक है। और लीनियर पेयर के एंगल्स का सम 180 डिग्री होता है। अब यहाँ से मैं एंगल ई की वैल्यू निकालूंगी। तो देखिए एंगल ई की वैल्यू निकालनी है तो एंगल ई को मैं यहीं रहने दूंगी और 125 डिग्री को इक्वल टू के दूसरी तरफ ले जाऊंगी। अब देखिए 125 डिग्री प्लस का है, जब इक्वल टू के दूसरी तरफ आएगा तो ये माइनस का हो जाएगा। तो 180 डिग्री मैंने ऐसे ही लिखा और 125 डिग्री को इस तरफ लाएंगे तो ये माइनस 125 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। अब 180 में से मैं माइनस करूँगी 125 डिग्री तो कितना आएगा, 55 डिग्री। तो एंगल ई की वैल्यू क्या आई, 55 डिग्री, यानी जो एंगल ई है वो 55 डिग्री है। अब हम एंगल एफ की वैल्यू निकालेंगे। तो देखिए इस फिगर में अगर आप देखें तो देखिए टू लाइंस जो है एक दूसरे को इस पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रही हैं। जब टू लाइंस एक दूसरे को इंटरसेक्ट करती हैं तो इस प्रकार बने वर्टिकली अपोजिट एंगल्स इक्वल होते हैं। वर्टिकली अपोजिट एंगल्स यानी आमने सामने के एंगल्स इक्वल होते हैं। तो यहाँ पे देखिए एंगल ई का जो वर्टिकली अपोजिट एंगल है कौन सा है, एंगल एफ। ये दोनों आमने सामने के एंगल्स हैं तो यानी ये दोनों क्या होंगे, इक्वल। जितना एंगल ई है उतना ही एंगल एफ होगा। तो देखिए अभी हमने निकाला कि एंगल ई जो है 55 डिग्री है, तो यानी एंगल एफ भी कितने डिग्री है, 55 डिग्री, क्योंकि क्या है ये वर्टिकली अपोजिट एंगल्स। तो देखिए angle F is equal to angle E, angle F angle E के इक्वल है और एंगल ई कितना है 55 डिग्री, तो angle E is equal to 55 degree. तो यानी जो एंगल एफ है वो भी कितना है 55 डिग्री, क्योंकि एंगल एफ और एंगल ई क्या है, वर्टिकली अपोजिट एंगल्स हैं, तो ये दोनों एंगल्स इक्वल होंगे। तो एंगल एफ की वैल्यू आ गई 55 डिग्री। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन में दिया गया है कि P और Q ये टू पैरेलल लाइंस हैं, ठीक है। अब देखिए और T जो है ये एक ट्रांसवर्सल है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर टू पैरेलल लाइंस को एक ट्रांसवर्सल जो है कट कर रही है। तो देखिए हमें पता है कि जब टू पैरेलल लाइंस को एक ट्रांसवर्सल कट करती है तो इस प्रकार बने अल्टरनेट एंगल्स जो है वो इक्वल होते हैं। अल्टरनेट एंगल्स कौन से होते हैं, ट्रांसवर्सल के एक इस तरफ का एंगल और एक इस तरफ का एंगल, ये इक्वल होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये टू पैरेलल लाइंस है, इन्हें ट्रांसवर्सल कट कर रही है। तो इस प्रकार बने अल्टरनेट एंगल्स जो है इक्वल होंगे। तो देखिए एंगल एफ इक्वल होगा एंगल ए के, क्योंकि देखिए एंगल एफ और एंगल ए क्या है, अल्टरनेट एंगल्स हैं। देखिए जो एंगल एफ है वो ट्रांसवर्सल के इस तरफ का एंगल है और एंगल ए जो है ट्रांसवर्सल के इस तरफ का एंगल है। तो एंगल एफ और एंगल ए क्या हो गए, इक्वल। तो देखिए सिंस पी पैरेलल क्यू, क्योंकि पी पैरेलल है क्यू के, and T is a transversal, और टी जो है एक ट्रांसवर्सल है, so therefore angle A is equal to angle F. तो एंगल ए जो है एंगल एफ के इक्वल होगा, क्योंकि ये दोनों क्या है, अल्टरनेट एंगल्स हैं। और एंगल एफ मैंने निकाला था 55 डिग्री है, angle F is equal to 55 degree, यानी एंगल ए क्या है 55 डिग्री। तो एंगल ए की वैल्यू आ गई 55 डिग्री। अब देखिए हमें पता है कि जब टू पैरेलल लाइंस को एक ट्रांसवर्सल कट करती है तो इस प्रकार बने कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल होते हैं। तो यहाँ पे देखिए इन टू पैरेलल लाइंस को ये ट्रांसवर्सल कट कर रही है तो कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स का हर एक पेयर इक्वल होगा। अब देखिए कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स कौन से होते हैं, ट्रांसवर्सल की सेम साइड पे बने एंगल्स जो होते हैं वो कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स कहलाते हैं। तो अब यहाँ पे देखिए जो एंगल डी है वो 125 डिग्री के इक्वल होगा, क्योंकि ये दोनों क्या है, कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स हैं। ठीक है, देखिए 125 डिग्री लाइन से ऊपर का एंगल है, ठीक है, और एंगल डी भी क्या है, लाइन से ऊपर का एंगल है, और ये दोनों ही एंगल जो है ट्रांसवर्सल की सेम साइड पर है। तो यानी एंगल डी जो है वो 125 डिग्री के इक्वल होगा, क्योंकि ये दोनों क्या है, कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स हैं। तो angle D is equal to 125 degree. तो एंगल डी जो है वो 125 डिग्री के इक्वल है, क्योंकि ये दोनों कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स हैं। तो एंगल डी की वैल्यू क्या आ गई, 125 डिग्री। अब इस फिगर में देखिए, देखिए यहाँ पर ये टू लाइंस जो हैं एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही हैं, यानी टू लाइंस एक दूसरे को काट रही हैं। तो जब टू लाइंस एक दूसरे को इंटरसेक्ट करती हैं तो इस प्रकार बने वर्टिकली अपोजिट एंगल्स जो हैं इक्वल होते हैं। वर्टिकली अपोजिट एंगल्स यानी आमने सामने के एंगल्स इक्वल होते हैं। तो देखिए एंगल सी एंगल ए के इक्वल होगा, क्योंकि ये दोनों क्या है, वर्टिकली अपोजिट एंगल्स, आमने सामने के एंगल्स हैं। और एंगल बी एंगल डी के इक्वल होगा, क्योंकि क्या है ये वर्टिकली अपोजिट एंगल्स। तो angle C is equal to angle A, angle C angle A के इक्वल है, क्योंकि क्या है ये वर्टिकली अपोजिट एंगल्स। और एंगल ए की वैल्यू हमने निकाली थी कितनी आई, 55 degree. So angle A is equal to 55 degree, यानी एंगल सी जो है वो 55 डिग्री है। ठीक है, और एंगल बी एंगल डी के इक्वल है, क्योंकि क्या है ये वर्टिकली अपोजिट एंगल्स, और एंगल डी जो है वो किसके इक्वल है, 125 डिग्री के इक्वल है। तो यानी जो एंगल बी है वो भी 125 डिग्री है। तो एंगल बी की वैल्यू क्या आई, 125 डिग्री। तो देखिए हमने यहाँ पे सभी अननोन एंगल्स की वैल्यू निकाल ली है। एंगल ए की वैल्यू आई 55 डिग्री, एंगल बी की वैल्यू 125 डिग्री, एंगल सी की वैल्यू 55 डिग्री, एंगल डी की वैल्यू आई 125 डिग्री, ठीक है, और एंगल ई की वैल्यू आई 55 डिग्री और एंगल एफ की वैल्यू आई 55 डिग्री।
तो इन एंगल्स की जो वैल्यूज़ आई हैं वो मैंने यहाँ पे लिख लिया। Hence angle A is equal to 55 degree, angle B is equal to 125 degree, angle C is equal to 55 degree, angle D is equal to 125 degree, angle E is equal to 55 degree and angle F is equal to 55 degree. तो सभी अननोन एंगल्स की वैल्यूज़ हमने यहाँ पे निकाली है। तो आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर थ्री सोल्व करा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Thank you.